नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं target crackexam. दोस्तों Rrc group d special video में जीव विज्ञान की एक और क्लास के साथ आपके सामने आ चुका हूं, जिसमें हम बात करने वाले हैं आज ऊतक Tissues के बारे में। इसके दोस्तों दो पार्ट होते हैं, एक जंतु ऊतक एनिमल टिश्यू और दूसरा दोस्तों पादप ऊतक मतलब plant Tissues. तो आज हम बात करेंगे केवल जंतु ऊतक का, क्योंकि टिश्यू पेपर आपका जो चैप्टर है वो थोड़ा सा लंबा है, तो इसको हम दो भाग में डिवाइड कर देते हैं। तो चलिए हम जंतु ऊतक के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे इससे पहले एग्जाम में रेलवे के, उन सभी को हम यहाँ पे कवर कर लेते हैं। तो चलिए देर न करते फिर वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पे पहली बार हैं सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, और वीडियो अच्छी लगे दोस्तों इसको लाइक करके अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ऊतक क्या होता है। आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, जिसमें से करेक्ट ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर डी इसमें करेक्ट हो जाएगा। वे कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में समान होती हैं, मतलब जो भी कोशिकाएं दिखने में और कार्य करने में समान होती है उसको हम ऊतक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उन कोशिकाओं के समूह को जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान होती है और जो विशेष कार्य करने के लिए विशेषज्ञता प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम बात कर लें दोस्तों, शरीर में मांसपेशियों की कोशिकाएं उन मांसपेशियों को बनाती हैं जो शरीर की गति से संबंधित है, को क्या कहते हैं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इससे पहले वाले भी क्वेश्चन में बताया हूं, जो कि समान आपकी संरचना और उत्पत्ति होती है और कार्य करते हैं उनको ऊतक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रक्त और हड्डियों के उदाहरण है। तो मतलब दोस्तों रक्त और हड्डियां किसके उदाहरण है? तो दोस्तों रक्त और हड्डियां अगर हम बात कर लें तो संयोजी ऊतक के आपके उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों, रक्त किस प्रकार के ऊतक का उदाहरण है? तो दोस्तों इससे पहले वाले भी क्वेश्चन में बता चुके हैं, रक्त आपका संयोजी ऊतक का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रक्त क्या है? तो दोस्तों करेक्ट आंसर की बात कर लें तो इसमें भी वही होगा, रक्त एक संयोजी ऊतक है। आप देख सकते हैं कि जो रक्त और हड्डी के बारे में तीन क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं लगातार और सिर्फ और सिर्फ दोस्तों पिछले साल के हुए एग्जाम में, तो आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुंह की परत से बनी होती है, मतलब किस किससे बनी होती है? दोस्तों मुंह की परत की बात कर लें तो पपड़ीदार उपकला, मतलब दोस्तों स्क्वेमाउस एपिथेलियम से बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हमारे शरीर में कई अंग हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अंग सबसे बड़ा है? तो दोस्तों सबसे बड़ा अंग पूछा गया है तो सबसे बड़ा अंग हो जाएगा आपका दोस्तों त्वचा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच ऊतक बनता है। तो दोस्तों इसकी करेक्ट आंसर की हम बात कर ले तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वसा, जो कि दोस्तों त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मनुष्यों में एक संयोजी ऊतक के उदाहरण को पहचानें। तो दोस्तों इसका संयोजी ऊतक का उदाहरण मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, रक्त और हड्डियाँ। तो इसमें हड्डी दिया गया तो इसकी हड्डी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयोजी ऊतक है? तो दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं हड्डी एग्जाम्पल दी गई तो ये आपका संयोजी ऊतक है। दोस्तों देख सकते हैं कितना संयोजी ऊतक के बारे में हर एक शिफ्ट में पूछा गया है लगभग। हमारे शरीर में हड्डियों में कौन से ऊतक पाए जाते हैं? तो ये भी आप देख सकते हैं सेम क्वेश्चन है, संयोजी ऊतक, मतलब एक ही क्वेश्चन को घुमा घुमा के बार बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऊतक हमारे मुख के आंतरिक स्तर बनाता है। दोस्तों कौन सा ऊतक हमारे मुख के आंतरिक स्तर बनाता है? तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका सरल स्क्वैमस एपिथेलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम किसमें मौजूद होता है? तो दोस्तों ये मौजूद होता है आपका त्वचा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऊतक में मैट्रिक्स होते हैं और कोशिकाएं मैट्रिक्स में संहित होती हैं। दोस्तों कौन से ऊतक में मैट्रिक्स होते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों संयोजी ऊतक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खाली स्थान है दोस्तों एक संयोजी ऊतक है। तो दोस्तों आपको पहले बता चुका हूँ रक्त और हड्डियां आपके संयोजी ऊतक के एग्जाम्पल हैं, तो इसमें रक्त आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों अगर हम पेशी ऊतक की बात कर लें तो टोटल आपके तीन प्रकार के होते हैं। पहला आपका रेखीय पेशी ऊतक, दूसरा आपका अरेखीय पेशी ऊतक और तीसरा आपका हृदय पेशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर की त्वचा का सबसे बाह्य परत कहलाती है। दोस्तों इसको कहते हैं आपका एपिडर्मिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा हिस्सा मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है? आप सेम क्वेश्चन देख सकते हैं, केवल लैंग्वेज चेंज कर दी गई है, एपिडर्मिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों, निम्नलिखित में से संयोजी ऊतक नहीं है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका तंत्रिका कोशिका। जी हाँ सर, तंत्रिका कोशिका आपका संयोजी ऊतक नहीं है। आपको पता है रक्त संयोजी ऊतक है, अस्थि या मतलब हड्डी बात कर लें तो उपस्थि, ये तीनों आपके संयोजी ऊतक हैं। तंत्रिका कोशिका जो है वो आपकी संयोजी ऊतक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्क्वैमस एपिथेलियम ऊतक फेफड़े के अल्वेसी और जानवरों के अन्य हिस्सों में पाया जाता है जहां संकुचन और विश्राम होता है। तो दोस्तों अगर हम इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो जहां अस्थायी संकुचन और विश्राम होता है वहां पे दोस्तों स्क्वैमस एपिथेलियम ऊतक पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस प्रकार की कोशिका से त्वचा बनती है? तो दोस्तों अगर हम बात कर ले अधिचर्म कोशिका से ही त्वचा आपकी बनती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऊतक के प्रकार ग्रंथियां हैं। दोस्तों कौन से ऊतक के प्रकार आपकी ग्रंथियां हैं? तो ये हो जाएगा आपका एपिथेलियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जंतु कोशिकाओं में वृक्क को यांत्रिक समर्थन प्रदान करने के लिए खालिस्तान है एपिथेलियम इसकी आंतरिक परत निर्मित करता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका आयत फलिकी, मतलब जिसको दोस्तों क्यूबाइल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाते हैं। तो कौन से ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाते हैं? इससे पहले भी बता चुका हूं, एपिथेलियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिस्टामिन स्रावक कोशिकाओं में पाई जाती है। तो दोस्तों कौन हिस्टामिक जो स्रावक कोशिकाएं होती हैं दोस्तों वो आपकी पाई जाती हैं संयोजी ऊतक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अवकाशोत्तक मतलब एरोलर टिश्यू के बीच एक पूरक ऊतक फिलर टिश्यू का काम करता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका त्वचा और मांसपेशियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से लाल संवहनी संयोजी ऊतक है। तो दोस्तों लाल संवहनी संयोजी ऊतक है आपका रुधिर। अगर हम बात कर ले प्लाज्मा तो वो आपका सफेद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें करेक्ट आंसर की तो दोस्तों वाहिका ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं। तो दोस्तों ये रहे जितने भी जंतु ऊतक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं अभी तक रेलवे के एग्जाम में, उन सभी का कलेक्शन। I hope आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे plant Tissues के बारे में, तो उसको देखना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा।